नमस्कार दोस्तों, teachersin में आपका स्वागत है। आज हम डिस्कस करेंगे Haridev Joshi University of Journalism and Mass Communication. ये एक स्टेट गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी है और यहाँ PhD admission का नोटिफिकेशन ऑलरेडी आ चुका है 2021 एंड 22 के लिए। तो चलिए चलते हैं उसका ऑफिशियल वेबसाइट में और वहाँ जाकर हम इसको डिटेल्स में डिस्कस करते हैं। शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं कि हम यहाँ teaching रिलेटेड सारे के सारे studies, competitive exams and jobs के बारे में डिस्कस करते हैं। तो जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। तो ये है हरिदेव जोशी जो जर्नलिज्म यूनिवर्सिटी जो राजस्थान में लोकेटेड है। मैं इसको थोड़ा हिंदी से इंग्लिश में कन्वर्ट कर लेता हूँ। हाँ, तो इसको मैं थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए मेंशन किया गया है एडमिशन, या आप यहाँ देखिए यहाँ भी स्क्रॉलिंग हो रहा है एडमिशन का जो नोटिफिकेशन, आप चाहो यहाँ भी क्लिक करके आप जा सकते हो। तो मैं यहाँ क्लिक कर लेता हूँ। तो यहाँ देखिए एडमिशन के लिए अभी इसका जो रिक्रूटमेंट है अभी चल रहा है, एडमिशन प्रोसेस चल रहा है। तो यहाँ आप क्लिक करके अप्लाई कर सकते हो डायरेक्ट ऑनलाइन, ठीक है। इसके अलावा आप यदि चाहते हो कि यूनिवर्सिटी डिपार्टमेंट के बारे में जानने के लिए आप यहाँ क्लिक करके देख सकते हो, प्रोग्राम्स के बारे में देख सकते हो, admission policy, then research centre and PhD, fee structure, then admission schedule, ये सारे के सारे आपको देखना पड़ेगा एडमिशन से पहले आप यदि चाहते हो। Then various dimension of the university के बारे में आप यदि जानना चाहते हो, यहाँ देखिए university campus, university faculties, then updated syllabus, enrolment, student attendance, सारे के सारे यहाँ मेंशन किया गया है। तो हम डायरेक्ट चलते हैं प्रोग्राम के ऊपर। प्रोग्राम में आप देखिए यहाँ सारे के सारे प्रोग्राम यहाँ मेंशन किया गया है। लास्ट में मेंशन किया गया है रिसर्च। तो यहाँ रिसर्च के बारे में कुछ मेंशन किया गया, आप चाहो तो इसको डिटेल्स में भी आप पढ़ सकते हो, पूरा रिसर्च के बारे में आप जान पाओगे। तो अभी हम चलेंगे यहाँ देखिए रिसर्च सेंटर एंड PhD, तो हम इसी के ऊपर क्लिक करेंगे। तो ये रिसर्च में के बारे में थोड़ा बहुत यहाँ मेंशन किया गया है। यहाँ देखिए मेंशन किया गया है the university will begin PhD program in the department of media studies and department of electronic media. ये दो डिपार्टमेंट में आपको PhD करने का अभी अपॉर्चुनिटी मिल जाएगा। Admission to PhD program will be granted on the basis of aggregate marks obtained in the entrance test. ये जो एंट्रेंस टेस्ट होगा इसका नाम है HJUPA, ठीक है, as well as the interview. तो एंट्रेंस होगा, उसके बाद आपका इंटरव्यू होगा। ये post graduate from any stream can appear in the entrance test. तो कोई भी पोस्ट ग्रेजुएट स्टूडेंट यहाँ एग्जाम दे सकता है। एलिजिबिलिटी फॉर एडमिशन सबको पता है कि मास्टर्स डिग्री में कम से कम 55% होना जरूरी है। और जो भी फाइनल ईयर का स्टूडेंट है, PG final year exam of session 2020 and 21 में also appear for the PhD entrance. तो कोई भी यहाँ अपीयर कर सकता है जो भी फाइनल ईयर का स्टूडेंट है।
और इसके साथ साथ फाइव परसेंट का रिलैक्सेशन मिल जाएगा जो भी S C, S T, O B C, M B C, E W S and physical handicapped student के लिए। यहाँ देखिए बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ एक मेंशन किया गया है, candidates with MPhil, NET, JRF, SLET, CSIR and teaching fellowships will not be granted any exemption from the entrance examination. इसका मतलब आपने देखा होगा कि जितने भी सारे यूनिवर्सिटी है, सारे के सारे यूनिवर्सिटी में इस टाइप का स्टूडेंट को एग्जाम्पशन मिलता है एंट्रेंस से, मगर यहाँ इन्होंने मेंशन किया गया मेंशन किया है कि आपको एग्जाम्पशन नहीं मिलेगा। आप कुछ भी आपको मिला है तो आपको ये यहाँ एंट्रेंस देना पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है, ये आप याद रखिए। यहाँ एग्जाम्पशन नहीं है, एग्जाम्पशन के बारे में हम डिस्कस करेंगे। यहाँ देखिए तभी एग्जाम्पशन मिलेगा किसको, एग्जाम्पशन सिर्फ मिलेगा वही स्टूडेंट को, any student who has earned a cultural exchange fellowship. ये इसका स्पेशल फेलोशिप है, कल्चरल एक्सचेंज फेलोशिप जिसको मिला है उसी को ही मिलेगा, और उसके साथ साथ जो फॉरेन स्टूडेंट है उसी को ही मिलेगा, ठीक है। देन एडमिशन प्रोसेस क्या होगा, एडमिशन प्रोसेस आपका एंट्रेंस होगा और एंट्रेंस में आपको फिफ्टी परसेंट मार्क्स रखना पड़ेगा, ठीक है, और उसके बारे में हम देखेंगे। Then description of seats, total seat कितना है आप यहाँ देख सकते हो, मेंशन किया गया। टोटल जो सीट है ये पंद्रह सीट है, जिसमें एससी के लिए दो, एसटी के लिए दो, बीसी के लिए तीन, एमबीसी के लिए एक, देन ईडब्ल्यूएस के लिए दो एंड अनरिजर्व के लिए पाँच। सो टोटल मिलाकर के हो गया पंद्रह सीट, तो पंद्रह स्टूडेंट यहाँ एडमिशन ले सकता है। बाकी सिलेबस आप यहाँ देख सकते हो, तो सिलेबस पर H J U T P A T shall consist of fifty percent of teaching and research aptitude and fifty percent आपका जो सब्जेक्ट ओरिएंटेड, तो पचास प्रतिशत होगा आपका teaching and research aptitude and पचास प्रतिशत आपका जो कोर्स वर्क है, ठीक है। तो बाकी कुछ भी क्वेरी है यहाँ देखिए कोऑर्डिनेटर का नाम एंड दिया गया है, आप चाहो तो इनको डायरेक्ट कांटेक्ट कर सकते हो। देन हम चलेंगे नेक्स्ट, यहाँ देखिए एडमिशन पॉलिसी भी दिया गया है, इतना कुछ इंपॉर्टेंट नहीं है मगर आप इसको थोड़ा सा देख लेना। तो अभी हम देखते हैं एडमिशन शेड्यूल। एडमिशन शेड्यूल ऊपर वाला, ये मैं इसको थोड़ा सा जूम कर लेता हूँ, ये ऊपर वाला मेंशन किया गया है डिप्लोमा एंड ग्रेजुएट स्टूडेंट के लिए। यहाँ देखिए नीचे मेंशन किया गया है, ये है PhD वालों के लिए, आप यहाँ देख सकते हो PhD वालों के लिए मेंशन किया गया है। विश्वविद्यालय में शैक्षणिक सत्रह सत्रह PhD में प्रवेश के लिए, तो यहाँ देखिए प्रवेश का विज्ञापन जारी ऑलरेडी पच्चीस सात से शुरू हो गया है और इसका जो लास्ट डेट है ये है thirty first eight twenty twenty one. तो आपके पास एक महीने का टाइम है, so thirty first eight is last date. Then आवेदन पत्र के जांच के लिए आपको एक से चार तारीख लगेगा। देन प्रवेश पत्र जारी करने का तिथि आपका नौ तारीख। देन प्रवेश परीक्षा का तिथि आपका अठारह नौ से शुरू हो जाएगा, ठीक है। अठारह नौ को आपको प्रवेश पत्र का मीन्स आपका एंट्रेंस होगा। देन उत्तर कुंजी आंसर की यहाँ आप देख सकते हो। देन साक्षात्कार के लिए जो आपको जो बुलाया जाएगा इसका नोटिफिकेशन आपको चार दस में मिल जाएगा। देन साक्षात्कार आपका जो होगा, इंटरव्यू होगा, ये आपका इक्कीस तारीख को होगा, ठीक है। उसके बाद आपका तेईस तारीख को फाइनल सूची जारी किया जाएगा। उसके बाद आपका कोर्स वर्क शुरू हो जाएगा, देन एडमिशन शुरू। तो ये है इसका डिटेल्स, आप चाहो तो एक स्नैपशॉट भी आप ले सकते हो इसका, ठीक है।
देन हम इसका देखेंगे फीस स्ट्रक्चर। तो ये ऊपर वाला है डिप्लोमा PhD वालों के, मीन्स PhD वालों के लिए ये नहीं है, PhD वालों के लिए यहाँ है। PhD शुल्क आप देख सकते हो यहाँ प्रवेश परीक्षा शुल्क सिर्फ 3000 रखा गया है। तो ये सारे के सारे चीज़ है आप यहाँ देख सकते हो, ठीक है। तो ये था इसका डिटेल्स। बाकी जो भी आप इंटरेस्टेड हो आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो, अप्लाई बटन पे क्लिक करके आप यहाँ अप्लाई कर सकते हो। तो ये था इसका डिटेल्स और इसका जो लिंक है मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहां जाकर आप इसको डाउनलोड करके भी देख सकते हो। और जिन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है सब्सक्राइब कर लीजिए, फ्यूचर में जो भी नोटिफिकेशन आएगा आपको सबसे पहले मिल जाएगा। So thank you, all the best.